Hello friends, welcome to the desk. आज हम story reading करना सीखेंगे। अगर आपकी इंग्लिश कमज़ोर है तो आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करने के लिए story reading कर सकते हैं। तो चलिए हम हमारी रीडिंग शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है, मतलब आज की हमारी स्टोरी का नाम है ट्रायल ऑफ स्ट्रेंथ, मतलब शक्ति परीक्षण। Once upon a time the sun and the wind had a heated argument. Once upon a time का मतलब होता है एक समय की बात है। The sun and the wind had a heated argument. Heated argument का मतलब होता है गर्मा गर्म बहस। सूरज और हवा के बीच गर्मा गर्म बहस हुई। ईदर ऑफ देम क्लेम्ड, दोनों ने यह दावा किया, to be stronger than the other, एक दूसरे से ज़्यादा मजबूत होने का दावा किया दोनों ने। The wind roared in a hissing sound. यहाँ पर रोर का मतलब होता है गरजना, हिसिंग का मतलब होता है सांप के फुफकार, मतलब हवा यहाँ पर सांप के फुफकार की तरह गरजा। I am far stronger than you. Far stronger than you का मतलब होता है तुमसे ज़्यादा मजबूत, मैं तुमसे ज़्यादा मजबूत हूँ। But the sun retorted. But का मतलब होता है लेकिन, रिटोर्टेड का मतलब होता है प्रतिवाद करना। सूरज ने प्रतिवाद किया, लेकिन सूरज ने प्रतिवाद किया। मेंशन नॉट, आप इसकी चिंता ना करें। You can not equal me in strength. Equal मतलब बराबरी, स्ट्रेंथ मतलब ताकत। आप ताकत में मेरी बराबरी नहीं कर सकते। The hot words were going on when a traveller happened to pass by them. Hot words मतलब उनकी बातें, उनकी गर्मा गर्मी बातें चल ही रही थी। व्हेन मतलब जब, a traveller happened to pass by them, उनकी गर्मा गर्मी चल ही रही थी कि एक यात्री उनके पास से गुजरा। He had wrapped a shawl round his body. Wrapped का मतलब होता है लपेटना। उसने अपने शरीर के चारों तरफ एक शॉल लपेटी थी। Both the sun and the wind looked at the traveller. Both का मतलब होता है दोनों। सूरज और हवा ने यात्री की तरफ देखा। ऑल ऑफ अ सडन, अचानक से। ऑल ऑफ अ सडन का मतलब होता है अचानक से। An idea struck the sun. Idea का मतलब होता है विचार, स्ट्रक का मतलब होता है अटक, अटकना, अटकना। स्ट्रक का मतलब होता है अटकना। All of a sudden an idea struck the sun.
अचानक से एक विचार ने सूरज को अटका दिया। His eyes sparkled with a hope of getting a solution of this dispute. यहाँ पर स्पार्कल का मतलब होता है चमकना, होप का मतलब होता है आशा, सॉल्यूशन का मतलब होता है समाधान, डिस्प्यूट का मतलब होता है विवाद। उसकी आंखें विवाद के समाधान के आशा के साथ चमक उठी। We can decide between ourselves. Decide मतलब तय करना, आवरसेल्व्स मतलब अपने में, हम अपने से ही इसे डिसाइड कर सकते हैं मतलब तय कर सकते हैं। Which of us is, which of us is का मतलब होता है हम में से, of us is more stronger, हम में से कौन ज़्यादा मजबूत है। रिमार्क्ड द सन, सूरज ने यह रिमार्क्ड किया। रिमार्क्ड का मतलब होता है हम में से कौन ज़्यादा बलवान है, यह सूरज ने टिप्पणी दी। हाउ आफ्टर ऑल, लेकिन कैसे। लेट मी नो, मुझे जानने दो। सेड द विंड, हवा ने कहा। Whosoever is able to make the traveler take his shawl off his body shall be the winner, said the sun. Whosoever का मतलब होता है जो कोई भी यात्री से उसका शॉल उसके शरीर से उतरवाएगा वो विजेता बनेगा। यहाँ पर विनर का मतलब होता है विजेता। सेड द सन, या सूरज ने कहा। The wind agreed to the condition and she chose to try to her strength first. Agreed का मतलब होता है सहमत होना, कंडीशन मतलब शर्त, चूज मतलब चुनना। हवा ने सहमत किया शर्त से और उसने अपनी ताकत पहले दिखाने का सोचा, उसने अपनी ताकत पहले दिखाने का चुना। At first she blew gently, hoping that the traveler will move the shawl off his body. यहाँ पर एट फर्स्ट मतलब सबसे पहले, she blew gently, हवा जो है वह धीरे से बही। ब्लू जेंटली का मतलब होता है धीरे से बहना। Hoping that the traveller will move the shawl off his body, यह आशा करके कि ट्रैवलर मतलब यात्री अपने शरीर से शॉल उतार देगा। But it did not happen. But का मतलब होता है लेकिन, इट डिड नॉट हैपन, यह नहीं हुआ। सो, यहाँ पर सो का मतलब है इसीलिए। The wind flew into a rage and began to blow with her full force.
Flew into a rage का मतलब होता है जोर से बहना। फुल फोर्स मतलब पूरे जोश के साथ, पूरे जोर के साथ। इसीलिए the wind flew into a rage, हवा जोर से बहा, and began to blow with her full force, और अपने पूरी ताकत के साथ बहने लगा। सीइंग it, यह देख के, the traveller wrapped his shawl even more tightly around himself. यह देख के यात्री ने शॉल को और भी कस के अपने चारों तरफ लपेट लिया। Now it was the turn of the sun. Now का मतलब होता है अभी, सूरज की बारी थी। The sun began to shine gently at first. सूरज ने सबसे पहले धीरे से चमकना शुरू किया। The traveller felt relieved and loosened the shawl a bit. Felt relieved मतलब राहत मिलना। यात्री को थोड़ी सी राहत मिली और उसने अपना शॉल थोड़ा सा ढीला किया। यहाँ पर बीट का मतलब है थोड़ा सा। But then the sun went on growing hotter and hotter. But then का मतलब होता है लेकिन तभी, the sun went on growing hotter and hotter. Growing hotter and hotter का मतलब होता है गर्मी बढ़ना। सूरज और गर्म होता गया। The traveller felt hot and took his shawl off his body. Felt hot मतलब गर्मी लगना। यात्री को बहुत गर्मी लगी, यात्री को गर्मी लगी और उसने अपना शॉल उतार दिया। So the sun emerged as the winner and the wind had to accept her defeat. So इसीलिए the sun emerged as the winner and the wind had to accept her defeat. यहाँ पर एक्सेप्ट का मतलब स्वीकार करना होता है, डिफीट का मतलब हार मानना होता है, हारना होता है। सूरज विजेता के तौर पर उभरा और हवा ने अपनी हार स्वीकार की, अपनी हार स्वीकार की। मॉरल मतलब सीख। Brute force seldom achieves the object. Brute force का मतलब होता है क्रूर बल, सेल्डम शायद ही, अचीव्स द ऑब्जेक्ट कभी किसी वस्तु को प्राप्त करता है। क्रूर बल शायद ही किसी वस्तु को प्राप्त करता है। फ्रेंड्स, अगर आप इसी तरह की स्टोरीज़ हर रोज़ रीडिंग करते रहेंगे तो आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं। और अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। Thank you. Thanks for watching.